आज के इस वीडियो के अंदर हम इलेक्ट्रिकल इंटरव्यू में पूछे जाने वाले एक काफी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन के ऊपर बात करने वाले हैं। दोस्तों, आपसे इंटरव्यू में कई बार ऐसा सवाल किया जाता है कि जो हमारे इलेक्ट्रिकल के पोल होते हैं, इस पोल में कभी-कभी तीन वायर का इस्तेमाल किया जाता है, कभी चार वायर का और कभी पांच वायर का इस्तेमाल किया जाता है। तो आखिरकार किस wire system का काम क्या होता है? दोस्तों, यहाँ पर मैं आपको एक और बात बता दूं, कई लोग तीन वायर और 4 वायर के बारे में तो आंसर दे भी देते हैं, लेकिन जब सवाल किया जाता है कि आखिर इलेक्ट्रिकल पोल में पांच वायर क्यों लगे होते हैं, उसका क्या जवाब है, तो वो बता नहीं पाते। तो इन सभी के बारे में मैं आपको अच्छे से एक्सप्लेन करूंगा ताकि आप बिल्कुल भी ना भूलें। दोस्तों, सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं हमारे 3 wire system से। आपको अधिकतर तौर पे इलेक्ट्रिकल पोल में आपके तीन वायर ही देखने को मिलेंगे। अब ये तीन वायर क्यों होते हैं? तो दोस्तों, तीन वायर के इलेक्ट्रिकल पोल होने के पीछे की दो अलग-अलग वजह हो सकती है। अब क्या हो सकता है, पहली चीज तो ये हो सकती है कि जो तीन वायर है, इन तीन वायर में से दो वायर का जो इस्तेमाल किया जा रहा है वो किया जाता है हमारे रेसिडेंस एरिया में घरों के अंदर फेस और न्यूट्रल देने का। तो दो वायर तो हमारे इसके हो गए और जो आखिरी एक वायर बचा इसके अंदर भी हमारा फेस होगा, और जो ये फेस है ये फेस हमारे घरों में सप्लाई के लिए यूज में नहीं होगा। इस फेस को जो पोल पे लगाया गया है, हो सकता है वो हमारी स्ट्रीट लाइट जो म्युनिसिपल लाइट होती है उन लाइट को पावर देने के लिए हो। तो पहली चीज तो 3 wire system में ये हो सकती है। इसके अलावा भी आपको पता होना चाहिए कि कई केसेस में 3 wire system का जो उपयोग किया जाता है वो इसलिए नहीं किया जाता कि दो वायर तो हमारा फेस न्यूट्रल घरों की सप्लाई के लिए हो गया और एक फेस स्ट्रीट लाइट के लिए हो गया। इसके अलावा भी कई केसेस में ऐसा भी होता है कि जो 3 wire system है वो तीनों वायर ही हमारे फेस के होते हैं, मतलब एक होगा रेड फेस का वायर, एक होगा येलो और एक होगा ब्लू फेस का वायर। तो इस तरीके से भी कई केसेस में सप्लाई होती है। तो यह तो हमने बात कर ली कि आखिरकार इलेक्ट्रिकल पोल में जब 3 वायर होते हैं तो उसका क्या काम हो सकता है। इसके बाद में हम बात करते हैं कि अगर आपको 4 वायर दिख रहे हैं इलेक्ट्रिकल पोल में तो इसके पीछे के क्या-क्या रीजन हो सकते हैं। तो सबसे पहला रीजन जो आप सभी को पता भी होगा कि इन 4 वायर में से जो 3 वायर है ये 3 वायर तो होंगे हमारे रेड, येलो और ब्लू, ये तीनों फेस के लिए होंगे और साथ ही में बचा एक और वायर वो होगा हमारा न्यूट्रल के लिए। तो पहली चीज तो ये हो गई। लेकिन दोस्तों आपको एक बात ध्यान रखनी है, यह जो हमने बात करी 3 वायर और एक न्यूट्रल की, यह हमारे जनरली डिस्ट्रीब्यूशन जो लाइन होती है उस डिस्ट्रीब्यूशन लाइन में कुछ इस तरीके से पावर सप्लाई को भेजा जाता है। लेकिन जब बात आती है transmission line की, तो transmission line में भी आपको कई बार 4 वायर देखने को मिलेंगे। तो इसमें आपको ध्यान रखना है कि जो transmission line में जो 4 वायर होते हैं उसमें जो 3 वायर है वह 3 वायर तो हमारे 3 फेज के लिए हो गए, रेड, येलो और ब्लू। लेकिन इसके अलावा जो फोर्थ वायर है, जो एक और आखिरी बचा वायर है, यह वायर हमारे लाइटनिंग शील्ड के लिए उपयोग किया जाता है। मतलब कि कभी अगर आकाशीय बिजली गिरे तो वह हमारी फेज सप्लाई पर जाके नहीं गिरे, वो हमारा जो ऊपर जो टॉप में एक वायर होता है जो ऊपर ही ऊपर रहता है पोल में, इस वायर पे ही गिर जाए। तो ये जो वायर होता है इसे बोलते हैं लाइटनिंग शील्ड वायर। कई केसेस में इसे अर्थिंग का वायर भी बोल देते हैं। तो आपको ध्यान रखना है अगर 4 wire system हमारे transmission line में है तो ज्यादातर यही चांस होंगे कि उसमें जो तीन वायर है वो तो है हमारे आर वाई बी तीनों फेज के लिए, और जो चौथा वायर बचा है वो होगा हमारे लाइटनिंग शील्ड के लिए। तो दोस्तों यह तो हमने बात कर ली 4 wire system के बारे में। अब बचता है एक हमारा 5 वायर का सिस्टम कि इलेक्ट्रिकल पोल में अगर 5 वायर का उपयोग किया जा रहा है तो यहाँ पे क्या क्या कंडीशन हो सकती है। तो दोस्तों सबसे पहले हम बात करते हैं transmission line को लेके कि अगर transmission की लाइन है तो उस केस में हो सकता है कि 5 में से जो हमारे 3 वायर है यह 3 वायर हमारे रेड, येलो और ब्लू ये तीनों फेज के लिए है। इसके अलावा जो हम 4 wire system में एक हमारे लाइटनिंग शील्ड वायर का उपयोग कर रहे थे, 5 wire system में हो सकता है अभी 2 लाइटनिंग शील्ड के वायर का उपयोग किया जा रहा हो। आपको पता होनी चाहिए कई जगह ऐसी होती है जहां पर बिजली गिरने के चांसेस काफी ज्यादा होते हैं, तो वहां पर जो लाइटनिंग शील्ड के वायर होते हैं transmission line में वो डबल उपयोग किए जाता है। तो आपको इस बात का भी देखना है, अगर 5 wire system है तो हो सकता है transmission line में कि वहां पे 3 वायर तो हो गए हमारे रेड येलो ब्लू, 2 वायर हो गए हमारे लाइटनिंग प्रोटेक्शन के लिए। इसके अलावा दोस्तों अगर डिस्ट्रीब्यूशन लाइन है तो डिस्ट्रीब्यूशन लाइन में भी हमारी दो कंडीशन हो सकती है। हमारी जो पहली कंडीशन है वो पहली कंडीशन आपको इस इमेज में भी देखने को मिल रही है। जो हमारे 3 वायर होंगे वह 3 वायर तो हमारे रेड, येलो और ब्लू फेज के लिए हो सकते हैं। हो सकता है ये रेड येलो ब्लू फेज आगे भी सप्लाई जा रही है और, और आगे के एरिया में इसी 3 फेज से हमारा एक ट्रांसफार्मर लगा के हमारी सप्लाई को distribute किया जाए। तो हमारे जो 5 में से 3 वायर है वो 3 वायर तो रेड येलो ब्लू फेज के लिए हो सकते हैं और जो बाकी बचे 2 वायर है वो 2 वायर हो सकते हैं हमारे रेसिडेंस में सप्लाई देने के लिए, मतलब फेज और न्यूट्रल के वायर हो सकते हैं। तो आपको पता चल गया distribution system में 5 वायर की पहली कंडीशन जो हो सकती है वो हो सकती है कि 5 में से 3 वायर जो है वो है हमारे आर वाई बी के और बचे 2 वायर वो हो गए हमारे रेसिडेंस में सप्लाई देने के लिए, मतलब फेज और न्यूट्रल के। इसके अलावा दोस्तों जैसे मैंने आपको बताया distribution system के अंदर हमारे दो तरीके की कंडीशन हो सकती है 5 वायर में। तो दूसरी कंडीशन हो सकती है कि हमारे आर वाई बी 3 फेस हो 3 वायर के अंदर और जो बाकी बचे 2 वायर है इसमें एक में तो हमारा न्यूट्रल और बाकी बचा एक और वायर उसमें हो सकती है हमारी स्ट्रीट लाइट के लिए पावर सप्लाई, मतलब म्युनिसिपल लाइट के लिए हमारा फेस हो सकता है। तो कुछ इस तरीके से भी कंडीशन हमारे 5 wire system में बन सकती है। उम्मीद करता हूं दोस्तों अब आपको 3 वायर, 4 वायर और 5 वायर के बारे में प्रैक्टिकली थोड़ी क्लैरिटी आई होगी कि आखिरकार कितने वायर होने पर किस तरीके की सप्लाई हमारे इलेक्ट्रिकल पोल में हो सकती है। आपको ये वीडियो कैसा लगा एक लाइक करके जरूर बताइएगा। अगर अभी भी आपके इस वीडियो के प्रति इलेक्ट्रिकल जुड़े कोई सवाल रह गए तो आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। इलेक्ट्रिकल वीडियो पसंद करते हैं आज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।